Hello everyone, welcome back to my channel start with art. And आज की जो वीडियो है इसमें हम drapery बनाना देखेंगे कि हम drapery में किस तरीके से शेड कर सकते हैं। आप लोग काफ़ी टाइम से पूछ रहे हो कि दी आपने still life का तो बता दिया लेकिन drapery का हमें क्लियर नहीं है। पहले भी मैंने बताया हुआ है बट कोई नहीं, आज मैंने आ, मैं इस वीडियो में फिर से आपको बताऊंगी कि drapery में किस तरीके से आपको कलर कर, शेड करना है। क्योंकि क्या होता है कि हम still life को करने में इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं कि हमारे पास drapery करने का टाइम नहीं रहता है तो भी, एंड अगर drapery नहीं आती है तो भी, ठीक है, क्या करना है दोनों ही केस का आज हम देखेंगे कि still life के टाइम पे अगर आ, वो लोग ऑब्जेक्ट रख देते हैं drapery के साथ तो कैसे करना है, और अगर नहीं रखते हैं तो कैसे करना है, ठीक है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि still life के साथ drapery आती है या नहीं आती है, ठीक है। तो कुछ कॉलेजेस में क्या होता है कि कुछ कॉलेजेस में आप लोगों के सामने still life के सामने drapery रख दी जाती है, यानी कि ब्लैक कलर का या फिर ब्राउन कलर का कोई भी आ, कपड़ा टाइप टांग दिया जाता है, ठीक है। उसके आगे आपके ऑब्जेक्ट्स रखे होते हैं। तो उस केस में आपको क्या करना है, अगर डार्क drapery है, ठीक है, डार्क drapery की मैं बात कर रही हूँ, डार्क drapery के आगे आपके ऑब्जेक्ट्स होंगे तो ऑब्जेक्ट्स को हमेशा थोड़ा सा light रखना है क्योंकि आपके पीछे सबसे डार्केस्ट drapery ऑलरेडी है। ब्लैक या ब्राउन से ज़्यादा डार्क वहाँ पे कुछ नहीं होगा, चाहे कैसा भी ऑब्जेक्ट हो, ठीक है। ऑब्जेक्ट पे light ज़रूर पड़ रही होगी। तो डार्क के टाइम पे आपको किस तरीके से shading करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर डार्क पीछे डार्क drapery रखी रहती है, ठीक है, तो क्या करना है, सिंपली इस तरीके से HB पेंसिल का यू एट बी पेंसिल का यूज़ करना है, ठीक है। एट बी आर्ट लाइन की ले सकते हो या स्टेडलर की ले सकते हो, दोनों में से किसी की भी ले सकते हो। इसमें आपको स्ट्रोक्स डालने हैं, ठीक है। जैसे कि मैं हमेशा से बोलती हूँ कि अगर आप रियलिस्टिक shading करने लगोगे वहाँ पे, मतलब जिस तरीके का कपड़ा बना है उसी तरीके की shading करोगे उस हिसाब से, तो वो वर्क नहीं करेगा आपके लिए, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है आपके पास। ऑलमोस्ट वन थर्टी वन से thirty one hour thirty minutes का ही टाइम होता है, एंड इसके अंदर आप क्या क्या कर लोगे, ठीक है। तो drapery जो होता है वो सिर्फ इसलिए होती है ताकि हम ऑब्जेक्ट्स को निकाल सके, वो इसलिए नहीं होती है ताकि हम उसको रियलिस्टिक बना सके, कपड़े जैसा टेक्सचर दे सकें। तो टेक्सचर तो वहाँ पे डालना ही नहीं है, टेक्सचर तो भूल जाओ बिल्कुल, ठीक है। टेक्सचर नहीं डालना है क्योंकि टेक्सचर डालने बैठे तो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है कि इस तरीके से, जैसे मान लो ये ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट समझ लो इस तरीके से, ये कोई भी ऑब्जेक्ट समझ लो, तो ये रखा है, इसके पीछे आपको जो है shading करनी है। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट का पार्ट है एंड ये हमेशा यहाँ से इस साइड से हमेशा light रखना है। इसके पीछे मुझे डार्केस्ट करनी है, तो डार्केस्ट यानी कि जल्दी जल्दी आपको किस तरीके से स्ट्रोक्स चलानी, इस तरीके से। मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ, ठीक है। ये डार्क से light की तरफ छोड़ते जाना है, हमेशा जब भी ऑब्जेक्ट पे DRAPERY डालने लगो तो क्या करना है, सबसे पहले एक लाइन खींच लेनी है ऑब्जेक्ट के पास, डार्केस्ट लाइन जिसको हम बोलते हैं, डार्केस्ट लाइन यहाँ पे खींच लेना, ठीक है, इस तरीके से। और इस लाइन के अंदर हमारी पेंसिल नहीं आनी चाहिए, ठीक है, इस लाइन के अंदर हमारी जो पेंसिल की लाइंस हैं वो नहीं आनी चाहिए। जैसे ये आ रही है तो इस तरीके की नहीं आनी चाहिए, ठीक है, इसके बाहर बाहर आपने जो है शेड करना है, ठीक है, इस तरीके से। मैं डार्केस्ट क्यों बोलती हूँ, क्योंकि आप लोग जो भी मुझे still life भेजते हो उसमें बहुत light स्ट्रोक्स होते हैं और इतना गैप होता है। देखो मेरे में दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा, और ये एट बी की वजह से पॉसिबल है। आप लोग पता नहीं कौन सी HB वगैरह यूज़ कर लेते हो, ठीक है, कर लो, एक बार डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आपके पास टाइम नहीं हो तो अब आप HB से नहीं कर सकते ना, तब आपको डायरेक्ट एट बी से करना पड़ेगा। तो इस तरीके से स्ट्रोक्स डालना है, ठीक है, जल्दी जल्दी, और ये आपकी DRAPERY जो है कंप्लीट हो जाएगी। टेन बी से बाद में इस एरिया को और ज़्यादा डार्क कर सकते हो, इस एंगल से स्ट्रोक डाल दोगे तो ये और ज़्यादा डार्क हो जाएगी और ऊपर जाते जाते light, ठीक है। और ये सेम लाइन जैसे अब ऑब्जेक्ट की आप देख सकते हो, इसके आगे अगर एक ऑब्जेक्ट रखा है तो अगर मान लो इसमें इस तरह के, मान लो ये बाल्टी रखी है कोई, तो बाल्टी में जैसे भी shading करते हैं हम, वो shading है इसमें, ठीक है। ये एरिया हमेशा light रहेगा इससे, क्योंकि डार्क और आगे एक light ऑब्जेक्ट रखा है, पीछे डार्क DRAPERY है, तो ये एरिया हमेशा, ये जो ऊपर वाला पार्ट होता है ये हमेशा light रखना है आपको, ताकि ऑब्जेक्ट उसमें मर्ज ना हो। अगर मैं इसको भी डार्क कर दूंगी ना तो हमारा ऑब्जेक्ट इसमें मर्ज हो जाएगा, जो कि हमें नहीं करना है। आपको इसे सबसे लाइटेस्ट रखना है। और हो सके तो आप, आप यहाँ पे जो है हाईलाइट्स का यूज़ करें, नीटेड इरेजर से आप यहाँ पे हाईलाइट डाल सकते हैं, तो ये और ज़्यादा ऐसा लगेगा कि इसमें शाइन आ रही है। अभी तो मैंने सिंपल एक sketching करके दिखा दिया डिफरेंस दिखाने के लिए, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे मैं डार्क कर देती हूँ, मैंने अपनी बाल्टी को इधर से डार्क कर दिया, ठीक है, मैंने कॉर्नर से इसको डार्क कर दिया है। अब मैं यहाँ पे shading करूँगी डार्क, ये आपको हाथ बहुत जल्दी जल्दी चलाना पड़ेगा, सिर्फ 10 से 15 मिनट आपको अपनी drapery को देने हैं, इससे ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा दोगे तो आपकी ऑब्वियसली टाइम नहीं बचता है। तो मैं ये अपने एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ कि इतना ही टाइम मिलता है एंड इतना ही आपको देना है, तो इस हिसाब से अपने स्ट्रोक्स की प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। तो अगर आपका ड्रेप, ऑब्जेक्ट कॉर्नर से डार्क अगर आप करते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डार्क करना पड़ेगा, तब जाके आपका वो ऑब्जेक्ट निकल के आएगा। नहीं तो अगर आप इसको भी इतना ही डार्क कर दोगे, ठीक है, जितना आपने drapery करना है, तो दोनों के दोनों मिक्स हो जाएंगे। एंड इसमें आप डिफरेंस देख सकते हो और इसमें डिफरेंस देख सकते हो। हमारा मेन मोटिव होता है कि हमें ऑब्जेक्ट्स को निकालना है, drapery रखी इसलिए जाती है ताकि वो ऑब्जेक्ट्स और ज़्यादा ब्राइट और सुंदर लगे, ठीक है। तो उसको डार्क नहीं करना है, बिल्कुल मर्ज नहीं करना है, इस तरीके से नहीं करना है कि ऑब्जेक्ट के कॉर्नर्स को बिल्कुल डार्क कर दिया एंड drapery को भी बिल्कुल डार्क कर दिया, ठीक है। ये होती है बेवकूफ़ी। ये ऑब्जेक्ट इसमें मर्ज हो जाएगा और ये कुछ भी इसका जो है हमें पता नहीं चलेगा कि कहाँ से शुरू हो रहा है कहाँ से ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं करनी है। और इस तरीके से shading, ये जो मैंने दिखाया है आप देख सकते हो कितनी स्मूथ shading ये आ रही है। तो इस तरीके से आपको shading करनी है, ठीक है। ये मैंने अभी चीपेस्ट पेपर ले रखा है, न्यूज़ प्रिंट शीट। तो न्यूज़ प्रिंट शीट पे मैंने आपको करके दिखाया है, तो इस पे देखो कितनी अच्छी आ रही है, तो कार्ट्रिज पे तो और अच्छी आएगी, ठीक है। सो ये हुई कि अगर डार्क ड्रेप, drapery आपके सामने रखी होती है तो, अगर light drapery आती है तो क्या करना है। तो अगर light drapery आती है तो आपने क्या करना है, डार्क का तो मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से ही shading करनी है। इस तरीके से करोगे तो आपका टाइम भी सेव हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा, आप अपनी still life को देख पाओगे कि कहाँ क्या गलती है। नहीं तो अगर रियलिस्टिक करने बैठोगे तो वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सो इस तरीके से ऑब्जेक्ट्स को निकालना है। मैंने डार्क का भी बता दिया है कि light ऑब्जेक्ट रखना है अगर डार्क drapery है तो। डार्केस्ट drapery को करके पीछे से ये मैंने अभी एट भी यूज़ की है, ठीक है। आप इसको और डार्क कर सकते हो, टेन भी यूज़ करके देखो ये और डार्क हो रही है ना, ये अभी भी मैं एट भी यूज़ कर रही हूँ। तो इसको डार्क करने का लिमिट नहीं है कोई भी, तो इसको डार्क करके आप जितना कॉर्नर से डार्क करोगे उतना ही ज़्यादा आपकी ऑब्जेक्ट निकल के आएगा, ठीक है। तो ये देख रहे हो ना इस तरीके से। और अब मैंने स्ट्रोक्स मार दिए हैं तो मैं कैसे भी पेंसिल चला रही हूँ, इससे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। लेकिन आपको एक ही डायरेक्शन में चलाना है। ये देखो कितना सुंदर ये लग रहा है। तो इसी तरीके से ऑब्जेक्ट और drapery का बैलेंस बनाना चाहिए, कॉन्ट्रास्ट आपको दिखाना है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट के बेसिस पे ही आपको मार्क्स मिलेंगे, कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम आते हैं light पे, अगर light ही drapery रख दी, पीछे मान लो वाइट कलर का पेपर रख दिया, क्योंकि light कलर की drapery ज़्यादातर लगाते नहीं है, सिंपल एक वाइट कलर का पेपर लगा देते हैं और आगे हमारा आपका ऑब्जेक्ट्स रखा होता है और नीचे भी एक पेपर रखा होता है, ठीक है।
और अगर मैं still life की बात करूँ तो इस बार चांसेस क्या हैं, जैसे पॉट आया है ज़्यादातर, तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स की प्रैक्टिस करो जो ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में आ सकते हैं, यानी कि थोड़े से बड़े ऑब्जेक्ट्स की प्रैक्टिस करो। बड़े ऑब्जेक्ट से मतलब है जैसे कोई फ्लावर पॉट हो गया, ठीक है, जो ज़्यादातर अवेलेबल हो, ऐसी चीज़ें देखो जो ज़्यादातर अवेलेबल रहती हैं, ठीक है, जिसको ज़्यादा बल्क अमाउंट में ख़रीदा जा सकता है। तो कोई भी प्लांट हो गया, ठीक है, प्लांट की प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, ठीक है, कोई भी जिस पे प्लांट पे बेल वगैरह होती है, इस तरीके के प्लांट्स जो ज़्यादातर अवेलेबल होते हैं, ठीक है। स्टूल्स हो गए, स्टूल्स ज़्यादातर अवेलेबल होते हैं, चेयर हो गई, चेयर पे कोई भी सामान रखना, तो इन सारी चीज़ों की प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, क्योंकि इनके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। क्या होता है कि कॉलेज वाले कुछ ऐसी चीज़ें ढूंढते हैं जो उनके पास ज़्यादा हो, ताकि वो हर एक रूम में रख सकें, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। इस सारे, और जैसे ईंट हो गई, ईंट अवेलेबल रहती है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, बॉटल हो गई, खाली कोई बॉटल हो गई, तो इस तरीके की चीज़ें प्रैक्टिस करनी है। ऐसे नहीं कि एंटीक्स की प्रैक्टिस कर रहे हो, क्योंकि एंटीक्स और बहुत कम रखे जाते हैं। तो हम थे लाइट, अगर हमारा लाइट ऑब्जेक्ट रखा है तो क्या करना है आपने, तो आपका आपका एम्फेसिस अब ऑब्जेक्ट पे है, आपका drapery का काम तो बच ही गया, इसमें आपको shading नहीं करनी है। shading किस तरीके से करनी है, बहुत हल्की सी करनी है, वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे मान लो ये मेरा प्लांट है, कंप्लीट हो गया, ठीक है, समथिंग लाइक दिस, इस तरीके से कोई मेरा प्लांट है, ये हो गया, ठीक है। तो अब मेरा पूरा मैंने अपना सबसे पहले तो एम्फेसिस इस पे डाल दिया, नीचे इसमें यहाँ पे शेडो डालनी है, ठीक है, पेपर के ऊपर दिखना चाहिए कि आपने यहाँ पे शेडो डाली है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से जो प्लांट आपने बना दिया, अगर पीछे light है तो यहाँ पे जो शेडो दिख रही होगी ना पेपर के ऊपर, आपको वो बनानी है, यानी कि लीव्स की शेडो दिख रही होगी, कुछ कुछ दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा, ऐसा तो नहीं होगा कि वो पूरा वाइट होगा, पूरा वाइट तो नहीं हो सकता है, पूरे वाइट पे भी आपको कुछ ना कुछ शेडो ज़रूर दिख रही होंगी, क्योंकि ब्लैक पे तो शेडोज नहीं दिखती हैं, ठीक है, ब्लैक पे भी दिखती हैं, अगर drapery थोड़ी सी light होती है तो ज़रूर दिखती है, लेकिन अगर यहाँ पे यहाँ पे की बात हो रही है तो आपको क्या करना है, पीछे पत्तियों की शेप्स दिख रही होंगी, वो ज़रूर बना के आनी है, ऐसा लगे कि वो पेपर से अलग है, क्योंकि वाइट पे सारी की सारी शेडोज वगैरह दिखेंगी, और कौन से एंगल से आपको बनाने के लिए मिल रहा है ये बहुत मैटर करता है। तो अगर फ्रंट से बना रहे हो तो शायद कम दिखे, लेकिन अगर साइड से बना रहे हो, ठीक है, थ्री फोर्थ एंगल से बना रहे हो तो थोड़ी सी ज़्यादा दिखने के चांसेस हैं। तो इस तरीके से बहुत हल्की हल्की उसकी शेप बना के बहुत हल्का सा पूरे पेज पे एक light light सी शेड मार देना, ठीक है। ब्लैंक नहीं छोड़ना है, क्योंकि हल्की हल्की shading हर जगह पे होती ही है। तो जो जो एक तो मेन लीव्स वगैरह की शेप दिख रही हूँ, उनकी शेडोज दिख रही हूँ, वो बनानी है, ठीक है। नीचे शेडो ज़रूर बनानी है, वो ज़रूर दिख रही होती है, उससे आपका हवा में ऑब्जेक्ट नहीं लगेगा। और शेडो बनाने के लिए हमेशा नीचे डार्क, तो इस तरीके से जो है शेडो भी बनानी है। तो ये ऑब्जेक्ट आपका जो है निकल के आएगा, ठीक है। जैसे मान लो ये मैंने डार्क ऑब्जेक्ट कर दिया, तो पीछे अगर आपकी इसकी शेडो बनी हुई है तो वो अगर रहेगी तो ये ऑब्जेक्ट्स निकल के आएंगे, ठीक है।
तो light में सिर्फ इतना ही करना है। इसमें ना बहुत ज़्यादा टाइम आपका सेव हो जाता है। मेरे टाइम पे drapery वाइट आई थी तो इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा राहत मिली थी, क्योंकि हम तो drapery के हिसाब से प्रैक्टिस करके गए थे। एंड बिलीव मी, मैं drapery के हिसाब से प्रैक्टिस करके गई थी, तब भी बहुत कम टाइम बचा था मेरे पास, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि सारा टाइम के अंदर सबसे पहले कंप्लीट हो जाए। टाइम के अंदर कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। सो गाइज आज की वीडियो में इतना ही एंड आई होप आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा कि shading, अ, किस तरीके से करनी है drapery के अंदर। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक ज़रूर कर देना एंड शेयर करना जिसको भी नहीं पता इसके बारे में। एंड मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye. और हाँ, एक चीज़ बता दूं, मैं इतना डिटेल में जाके कोई आपको नहीं बताता है, ठीक है। तो अगर मैं आपको बता रही हूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए कंटेंट बनाती रहती हूँ, तो आप इस चीज़ को प्लीज़ थोड़ा सा रिस्पेक्ट किया करो। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। एंड आप लोग अच्छे मेरे सब्सक्राइबर्स हैं ही, मुझे पता है आप लोग ज़रूर लाइक कमेंट शेयर करोगे। And take care, bye bye.